नमश्कार दोस्तो मैं हम पुछिशवोरमा आप दिखीरे मेडिशन केंग और मैं आज आपके लेकर आए नया इंग्जेक्षन का रिव्यू देखे दोस्तो मेरे हाथ में है मीका से इंख्षन और दोस्तों ये बहुत अच्छा ब्रैंड है दोस्तों और ये आपको इसली कैमे शॉप पर मिल जाएगा दोस्तों देखें दोस्तों इसके content के उपर नज़र डालते हैं कौन सा content है ये और इसका content क्या है इसका और कौन सी company का है दोस्तों उससे बड़े दोस्तों अगर आप म एम जी का injection और दोस्तों ये बहुत ही effective injection है दोस्तों चलो हम दोस्तों और इसकी company भी देख लेते कौन सी company का है ये दोस्तों ये देखें अरिश्टो कंपनी इस injection को बनाती है इस्टो फार्मसिटिकल और इसकी MRP दोस्तों 23 रुपे 50 पैसे दोस्तों ये डॉक्टर की सला से injection को यूज करें डॉक्टर की सला के बिल्कुल यूज ना करें दोस्तों और दोस्तों चलो हम इसके कुछ यूजर्स के बारे में जान लेते हैं आज दोस्तों दोस्तों बैक्टेरिया से होने वाली किसी तरह की infection हो या दस्तों तो उसमें बहुत ही कारगीर injection है दोस्तों या बच्चों को chest infection हो या चाती जाम हो दोस्तों या pneumonia हो दोस्तों तो उसमें बहुत effective injection है दस्त謝謝 में है जैसे कि दोस्तों रृचा का संक्रमन हो या got Getting infection हो तो इसमें बहुत effective है या चरम रोग हो या दात की समस्य हो तो इसमें भऌत effective injection दोस्तो तो यह बच्चों के लिए injection है 100 mg यह 500 mg में भी आता है दोस्तो injection जैसे कि 500 mg में आता है जो तो वह भात same ऐसी इसका function है दोस्तों और दोस्तों जिन माताओं बहनों को ये पेट में स्वेलिंग हो जाती है बच्चरदानी में स्वेलिंग हो जाती तो इसके लिए बहुत अफेक्टिव इंग्जेक्शन है दोस्तों ये किसी तरह की स्वेलिंग हो या पेट में दर्द हो तो दोस्तों इसका कोर्स हो या malaria के कारण बच्चा जुलस रहा हो तो उसमें बहुत ही effective injection है दोस्तों दोस्तों यह injection सिर्फ आपकी knowledge के लिए मैं बता रहा हूं डॉक्टर की सला के बिना ही लें डॉक्टर की सला से injection को लें बिना सला से मतलें दोस्तों अगर यह वीडियो अपको पसंद आया तो प्लीस लाइक ज़रूर कर दें और दोस्तों हम इसके कुछ doses के बारे में जान लेते हैं दोस्तों इसके doses हैं अगर बच्चा आपका दो तीन महिने का है दोस्तों 100 mg injection उसको आप 0.5 दे 0.5 सुबा शाम दे दोस्तों अगर दोस्तों आपका बच्चा है 6-7 साल का बच्चा तो इंग्जेक्शन वन एक टाइम भी 100 mg का लग सकता है दोस्तों और दोस्तों इसके कुछ यह doses है और दोस्तों इसके side effect देखे गए हैं दोस् दोस्तों अगर दोस्तों इसके side effect है इसको डॉक्टर की सला से ले इस इंजेक्शन को दोस्तों अगर दोस्तों यह वीडियो पसंद आया आपको प्लेस लाइक कर दे सब्सक्राइब कर दे कमेंट कर ले और कमेंट में सुजाब दें दोस्तों धन्यवाद